असलाम अलेकुम आज की हमारी वीडियो है ओर्डियों स्क्योर्टी शोप की तरफ से मिनी वाइफाई वाइट एंगल कैमरा जी हां एक तो मिनी कैमरा है और उपर से वाइट एंगल है और इसमें बैटरी बैकप भी हुचाब देता है और यह दो मेडा विक्सल फुल एच्ट कैमरा है इसको मैंने नाम दिया है पॉकिट साइज पावर हाउस मतलब साइज चोटा है लेकिन फंक्शन बहुत ज्यादा है तो अभी हम इसकी अन्बॉक्सिंग करते हैं फिर मैं आपको इसके फीचर्स भी बताऊंगा सबसे पहले यह इसकी यूजर मैनुल है जो साथ पर इसकी बैक मगनेक्टिक होती है आप इसको किसी भी मैकनेट के साथ लगा सकते हैं यह आगया हमारा कैमरा इसको मैं बाद में दिखाता हूं पहले यह स्टैन आके रख लें और इसके अंदर देख लें क्या है यह एक अधर पावर एडाप्टर है जो इसके साथ आया है और यह इसकी पावर केबल है तो यह पूरा पैकेच है मतलब इसमें कोई भी चीज आपको अलग से लेने पड़ेगी सवाई स्टी कार्ड के रिकोर्डिंग के लिए आप इसमें 128 जी में तक मेमरी कार्ड लगा सकते हैं और मेमरी कार्ड आपने औरीजिनल क्लास 10 लगाना ह कब्रेगश कार्ड ला कि यह उन ठाइब नहीं शाइए तो वह इसमें नहीं चलेगा और और में प्रोड़क्ट लगा massa है अब सपयोर कोई आप देख सकते हैं कितना सटाइलिश है और हेलिगन्ट है और में मियनिमन साइज का डिजाईन है यह इस माणन ép हो कम्शाइज के अब देवार पर लगाने के लिए इसी बैक पर डबल टेप होती है आप के डिवार भी इसको अठैच कर सकते हैं इसके ऊपर लगा लगा के किसी लोहे की reflect आप लगा सकते हैं तो ये तो कि जीस की अनबोक्सिंग, अब मैं इसको आपकी देखते हो कि इसके अंदर क्या-क्या है, ये इसमें मेमरी कार統 है, ये अपने मार्यकरस्टी कार लगाना है, ये इसकी चार्जिंग पॉर्ट है, और ये आप देखें तो एक चोटा सा आपको होल के साथ आर लिखा प्रेट बिन के अंदर एंटर करना है और पांच सेटिंड के लिए दबा के रहना है तो कैमरा जो है वो रिसेट हो जाएगा यह इसका इसमें एक एक्स्ट्रा फुंक्शन भी है कि इसमें कंपनी ने एक बटन दिया हुआ है जिसको हम कहते हैं स्क्रीन शॉर्ट बटन मतलब इसे पिक्चर भी उता सकता है इस बटन के दरी है तो यह इसका हो गया जी अन्बोक्सिंग अब मैं आपको इसका एड़ करने का तरीका और इसके फिचर्स बता लेता हम अच्छा जी अब हम डिसकस कर लेते हैं कि हमने इसको मुबाइल में एड किसे करना है इसको स्टार्ट करने के लिए इसन में एक ओन फटन होता है जो कि एक यह लगा हुआ है इसका ऐसको आप 5 सेकन के लिए प्रेस करके रिखेंगे तो यह जो शाख theatre सा होल है यहां जी छोटा सा होल है इसमें आपको लाइट नदर आ दी मैं 5 सेकंड्स के लिए प्रेस करके रखता हूं इसको 1, 2, 3, 4, 5 आप मैंने इसको छोड़ दिया अब यह स्टार्ट होने में 30-40 सेकंड्स लेता है अब आपको कैसे बदा चलेगा कि यह मुकमल स्टार्ट हो गया दो तरीके हैं एक तो इसमें यह जो दो लाइट्स हैं इन में से एक राइट बंद हो जाएगी इसरफ राइट लाइट चलेगी आप मुबाइल में जाकर देखेंगे तो मुबाइल में भी इसके सिक्डिल शो हो जाएगी जब यह रेड लाइट पड़ेगी no.com के बलीक करना बंद कर देगी यह दिखें जे यह रेड लाइ्ट पड़ेना बंद कर दीए आपने सबसे पहले अपने मुबाइल में एप्लिकेशन ओन करनी है V380 Pro और अपनी ID लोग इन कर लेनी है लोग इन करना है कि दो तरीके होते हैं एक तो आप ID रिजिस्टर भी कर सकते हैं रिजिस्टर करने का तरीका मैं पहले मता चुका हूँ अगर आपको नहीं आता तो आप उपर आई के आईकन पर क्लिक करके ID रिजिस्टर करने का तरीका देख सकते हैं इसमें बताओंगा तो वीडियो बहुत लंपी हो जाएगी तो मैं आपको बलके लोग लोग इन का भी तरीका बता रहता हूँ यह जब आप ID उपन करेंगे तो इस तरह सामने आपको स्क्रीन नजर आएगी यहाँ पे लिखाव है लोग इन रिजिस्टर यह लिखाव है ट्राइब विडाव इन आकाउट तो हम ट्राइब इडाव इन आकाउन पर क्लिक करेंगे continue पे click करेंगे तो हो सकता आपको के एक device ने अब बाया आड़ करना है के नहीं आप इसको फिलार क्रोस कर दें इसके बाद camera को हमने add कैसे करना है add करने के दो तरीके हैं एक तो आप इसको directly add कर सकते हैं directly add का मतलब camera और mobile direct add हो जाएंगे camera के horsepower से connect करके जो के इसकत मेरे wifi में show रहा है MV के नाम से लेकिन इसमें क्या नुकसान होगा कि जब मैं camera की range से बाहर दूर जाओंगा जो के 30 foot है तो 30 foot range से बाहर जाते ही camera डिसकनेक्ट होजागा मेरे mobile से और मैं दूर जाके नहीं देख सकूँगा तो अगर तो आपने पास बैट के देखना है तो यह तरीका आप यूज़ कर सकते हैं अगर आप दूर जाके देखना है आप जाते हैं कि बैटे हैं आप लहोर में और जाके कराची में देखें तो फिर आपको camera को अपने wifi से पेर करना पड़ेगा आपको बताता हूँ कि आपने direct कैसे एड़ करना है फिर मापको बताऊँगा आपने इसको इंटरनेट से कैसे पेर करना है तो direct एड़ करने के लिए आपने करनी है लोग इन करना है लोग इन करने के बाद camera आप अन कर चुके हैं already आपको wifi में MV star show हो रहा होगा MV पे आपने क्लिक करना है MV पे क्लिक करने के बाद आपने connect पे क्लिक करना है connect करने के बाद आपने application में जब यहां पे आजाएगा connected no internet access तो आपने गबराना नहीं है सबसे पहले तो आपने गबराना नहीं है कि no internet access लिखा आ रहा है तो जब connect हो देगा तो आपको हो सकता है वो message देए कि internet available नहीं है तो मैं क्या दूसरे network पे switch करूँ आपने दूसरे network पे switch नहीं करना है इसको connect करके रखना है यह देखे मेरे पास नीचे message भी आगया है यह कहरा है switch to other available network no करना है ज्यादातर customer इसको yes करते हैं जिसकी वाजा से यह जो MP horsepower डिसकनेक्ट हो जाता और camera कनेक्ट नहीं होता और camera customer करिशान होता है क्यों connect नहीं हो रहा शायद डिवाइस में fault है डिवाइस में fault नहीं है तरीका कारिश का इस तरह है इसको add करेंगे तो हमने MP connect कर लिया हम application में वापिस आएंगे आप application में वापिस आने के बाद आपके देन में question आ रहा होगा कि हमने तो Wifi connect कर लिया इसमें कैसे add करेंगे इसमें add करने का simple तरीका आप इसको एक बार refresh करें रिफ्रेश करने के बाद ही नीचे आपको एक चोटा सा message शो हो जाएगा चोटा सा message जब शो हो जाएगा उसमें आपको लिखा रहा है from device, add device पे click करेंगे, add device पे click करेंगे तो ये camera की window आपको सामने नदर आजेगी, camera की window नदर आएगी तो आप इस पे play पे click करेंगे, first time जब आप camera add करेंगे तो आप से password पूछेगा कि आपने password क्या रखना है, password security reason के लिए है ताके कोई दूसरा camera add करना चाहे तो आपके password के बगार उसको add ना कर सके, हम by default अपने camera's का password admin 123 रखते हैं, आप अपनी मर्दी से कोई भी रख सकते हैं, तो नदर खानों में same password होना चाहिए, एक बार आप आई के निशान पे click करके match भी कर लें कि घलत तो नहीं है, उसके बाद आप confirm पे click करें तो camera add होने, अब next step पे आप से दो चीज़ें पूछ रहा है, वो कह रहा है कि आप इसको internet से यहीं से connect करना चाहते हैं, यह अभी फिलहाल आप इसको hot spot पे direct चलाना चाहते हैं, चूँके मैं आपको पहला तरीका बता रहा हूं, hot spot से connect करने का, तो मैं hot spot पे click करूंगा, मैं अभ से कहा था, यह wide angle camera है, pocket size powerhouse मैंने इसलिए इसको कहा था, कि यह बहुत ही wide angle है, इसका wide angle मैं आपको अभी बाहिर निकाल के भी दिखाऊंगा, यह camera I think 20 by 30 का है, इससे भी ज़्यादा area यह cover करता है, आप side हो से देख सकते हैं, कैसा wide angle cover कर रहा है, मैं फिल भी इसको video के end पर ब जीद बताना है, कि आपने इसको wifi से कैसे pair करना है, यह तो हो गया जी, इसको direct connect कैसे की करना है, हमने, अब हम देखेंगे हमने इसको internet से कैसे pair करना है, तो उसके लिए video थोड़ी देर के लिए post करता हूँ, आले जी मैंने camera reset कर दिया है, और अपने mobile से दुबारा delete कर दिया ह अब मैं आपको दूसरा तरीका बताऊंगा, camera को mobile से connect करने के लिए, जो कि है कि आप इसको internet से कैसे pair कर सकते हैं, internet से pair करने का फाइदा यह होगा, कि आप इसको दूर जाके भी, अपने mobile letter पे चलाके देख सकते हैं, फर्स टाइम जब आप इसको pair कर देंगे, wifi के साथ, तो जिस mobile में आपने add करना है, वो camera भी wifi के पास होना चाहिए, पहली मरतबा, उसके बाद आप इसको जहामर्दी ले जा सकते हैं, और कोशिच करें, जब आप इसको pair कर देंगे हैं, तो आप wifi के नजदीक हों, mobile भी और camera, तो इसको मैं आप दूबारा से आपको start करके दिखाता हूं, ताके जिनको नहीं पता, वो भी इसको देख लें कि आपने इसको starting से कैसे करना, यह इसका power button है, इसके गोल सा निशान बना हुआ है, इसको आपने 5 सेकिंड के लिए प्रेस करके छोड़ देना है, एक, दो, तीन, चार, पांच, अब यह camera जो है, इसकी lights on हो गई है, 30 सेकिंड के बाद, इसमें से सिर्फ red light चलेगी, तो जब red light चलेगी, इसका मतलब है कि पिर camera on हो गया है, red light इसकी, I think, stable हो गई है, जी, red light stable हो गई है, अब हम इसको आप wifi से pair करेंगे, wifi से pair करने के लिए, जिस wifi से आपने pair करना है, याद रखिए, वो mobile में wifi already save होना चाहिए पिर ही आपका उस wifi से connection होगा automatically, तो wifi से camera connect करने के लिए क्या तरीका है, camera आपने on कर लिया, अब आपने ID login कर ली, login करने के बाद, plus के sign पे क्लिक करना है, जब आप plus के sign पे क्लिक करेंगे, तो आपको तो आगे QR code scan करने का कह रहा है, अब customer परेशान हो जाता है, यह तो mini camera है, इसमें तो QR code कोई बनाए नहीं हुआ, ना इसमें कोई device ID लिखी हुई है, add device ID लिखा आ रहा है नीचे, तो आपने बनाना नहीं है, उसका हम आपको हल बता देता हूँ, यह आप नीचे देख रहे हैं, एक blue color की line भी नदर आ रही है, can't find QR code on the device, no problem, click here, इस पे click करेंगे, त स्क्रीन पे चला जाएगा, अब वह आप से पूछ रहा है कि आपका camera कौन सा है, तो हमारा wifi smart camera है, wifi smart camera पे click करने के बाद आप से पूछ रहा है कि किस तरीके सा आप इसको wifi से pair करना चाहते हैं, तो हमारा होर्सपोर्ट वाला camera है, तो हम AP horsepower connection क्लिक करेंगे, अब आगे आपको आपके wifi के signal शो कर देगा, जैसे मेरा Galaxy S10 है मेरा wifi, इसको मैं इस पे click करूँगा, आप से password पूछेगा, password आपने verify कर देना है, गलत नहीं होना चाहिए, वरना camera connect नहीं होगा, confirm पे click करें, आप next stage पे कहरा है कि camera का होर्सपोर्ट select करें, ये camera का होर्सपोर्ट मैंने select कर लिया जी जब हम इस पे होर्सपोर्ट पे connect करेंगे तो ये wifi settings में लेज़ेगा और वहाँ जाके हमने होर्सपोर्ट connect करना है, होर्सपोर्ट करने के बाद हमने application में वापिस आना है, तो यहाँ पे लिखा आ रहा है device connecting और ये last step पे पहुंच चुका है, उपस step भी आपको बता रह होता है, अब यहाँ पे ये 30 to 40 seconds लेगा, connect होने में जब ये connect हो जाएगा तो ये window अपने आप next screen पे चली जाएगी, आपने कुछ मिने करना, simply wait करना है, ये देखेंजे, ये simply next screen पे खुदी चला गया है और वाइफाई से कैमरा पेर हो गया है, जब वाइफाई से पेर हो जाएगा तो red light जो है वो blue में चेंज हो जाएगी, अगर red light blue में चेंज नहीं होती तो it means कोई ना कोई mistake हुई है आप से, अब हम camera का नाम select कर लेंगे और finish ने initial camera के ला चेंज कनश पर click करेंगे तो camera का icon अाइकन शो हो जएगा तो play क्लिक करेंगे तो camera, आप से कहरा है, set password country कैमरा का कोई भी password रख लें, मैं admin 123 रखता हूं आप अपनी वर्दी का कोई भी password रख लें security के लिए, ताके कोई को पको और इस इस को इसका up ना कर सके आप चल भी इंटरनेट पे रहा है वाई-फाई के साथ चल रहा है आप माँ आपको अपना वाई-फाई दिखा देता हूं गलक्सी अस्टन इसको इसको कॉनेक्टिड है और कैमरा उसके साथ इसकत पेर है तो यह हो गया दूसरा तरीका कैमरे को वाई-फाई कैसे करना है अब पाइर पावर के इसको यूज़ करना हम इट मेंज यह बैटरी कैमरा है और बैटरी टाइमिंग इसकी चार से पांच गिंटे है और इसका एंगल भी बहुत वाइड है वाइड एंगल के लिए मैं आपको कैमरा बाहर ले जाके चेकर वाता हूँ यह देखे जिए हम मैंने कैमरा जो है वो बाहर लेके गया हूँ बाहर इसको लगाया हुआ है और आप इसको देख सकते हैं कितना वाइड एंगल है इसका यह एक किनाल की रूफ है और एक किनाल की रूफ सारी कवर कर रहा है इसमें कोई भी चीज निस्ट नहीं रही हो रही और बहुत कลियर है इसका रिजल्ट और यह 2 Melike furry 10 80.P है 1080.P कैसे है उसका carries गैया हुआँ आप अप है आप ही मोड के इसको एच्टी में मोड रखके इसको स्टाप 것으로 करनें करें तो यह आपकी गैलरी में snap short safe हो दे गा उसके बाद मिन्माइस करके अपने gallery में जाएं फोटो जिसको हम कहते हैं gallery में जाने के बाद आपको screenshot नदर आएगा वो screenshot आपने open कर लेना है और उसकी properties में जाना है इसकी property यह details में जाना है जो भी option आपको को मिल जाए तो आप यह देखें 1920 x 1080 2.1 MB इस इमेज की रेजलूशन है जो के 2 मेगा पिक्सल कैमेरे की होती है जी तो इस मिनी पॉर्टेबल कैमेरे का नाइड विजन दिखाना बागी जा गया था तो मैंने को भी आपको दिखाते चलें यह कैमरा मेरे हाथ में इस वकात और पॉर्ट की यह इस्टी पर है इसको फ्रीकर करूंगा तो मजीद के लिए रहा जाएगा और यह बहुत वाज़ा दिखा रहा है आपको रिजल्ट हालागे मिनी साइथ है लेकिन इसका रिजल्ट अच्छा है रात के बाद तो आप इसको एजी देख सकते हैं तो यह थी प्राइक के लोगा मेरे लगा उसा है